हेलो बच्चो वेलकम टू मैं चेनल सीड अक्याडमी और मैं हूँ आपके साथ नेहा आज हम लोग प्रॉबबिलिटी को अपना कंटिरियो करेंगे ये क्लास 10 के लिए है बेसिकली जो हम लोग NCRT की बुक यूज कर रहे हैं वो क्लास 10 के लिए है लेकिन बिटा 7 से लेकि ये प्रॉबबिलिटी आपकी शुरू हो जाती है 7th, 8th, 9th, 10th, 11th वेर्थ और इन फ्यूचर जो आपके competitive exams होते हैं जो आपके aptitude test आते हैं उन सब में भी probability बहुत बड़ा अपना रोल निभाती है तो चलिए देर ना करते हुए अपनी question start करते हैं आज हमारा ये day 4 है इससे पहले already मैं day 3 तक की probability बना चुकी हूँ जिसमें आप introduction से लेके बहुत कुछ हम सीख चुकी हैं तो आज हम लोग अपनी exercise continue करेंगे chapter 15.1 को लेकिन इससे पहले मुझे ये question लेना था question number 11 से start करना था लेकिन पहले 11 से पहले 13 को हम discuss करेंगे और फिर वापस 11 और 12 को लेंगे चिक हैं तो यहां पर बेटाया probability मैंने आपको पिछली भी class में बताया था कि probability होता है possibility कि कि किसी चीज को करने की संभावना क्या है तो इस question में खड़ी पे आप देख रहे हैं कि मैंने यहां पर एक circle बनाया हुआ है और उसमें से कुछ shaded portion है और कुछ unshaded है और यहां पर एक arrow है जो कुछ चीज को denote कर रहा है तो आपकी book में already given है कि a spinner shown here is rotated once what is the probability that the arrow will stop at the shaded region ठीक है तो यहां पर question यह है कि जैसे कई बार एक game खिलाते हैं और prizes लिखे होते हैं और जहां पर वो arrow जाके रुपता है वो प्राइस आपको दिया जाता है इसी करना का यह एक spinning rotation है जिस पर arrow लगा हुआ है वो यह बोलता है कि क्या possibility होगी कि जो shaded portion है वही आए उस arrow पे तो कई पर बच्चे बहुत बड़ी गलती कर देते हैं वो क्या करते हैं आप इस parts को 1,2,3,4,5,6 करके 2 by 6 answer लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि आप यहां पर देख रहे हो कि जो यहां पर ऐसा ना करने का जो reason है अगर आप बोलते हो नॉर्मल अगर आप बोलते हो तो आप लिख यहां पर ऐसा नहीं करेंगे आप possibility आती है कि ऐसा क्यों नहीं करेंगे क्योंकि आप बेटा देख रहे हैं कि जो partition हुआ है पूरे circle का उसका partition क्या है same नहीं है आप देख रहे हैं कि यह जो area है इसका area कम है इसका जादा है फिर यह कम है यह जादा है यह जादा है यह जादा सेम, नहीं है. तो in that condition हम लोग क्या करेंगे पीटा? यह question ऐसे जो आते हैं, वह जो आते हैं कि आप circle को लेगी अगर circle की बात करें तो circle को क्या है, हम लोग 4 sector में बाढते हैं या 4 quadrant में बाढते है ये औरा portion आपको quadrant 2 कहलाता है और ये आपका quadrant 3 प्लस ये आपका quadrant 4 होता है जो की सारे 90 90 degree के होते हैं और जब आप 90 degree 90 into 4 करते हैं तो उसका total आपका हो जाता है 360 ओके we will come back to our question तो यहां पर क्या होता है जो shaded portion है अगर आप दिहान से देखे कि कुछ shaded portion क्या है आपका quadrant 1 में आया हुआ है और कुछ shaded portion आपका quadrant 3 में भी आया हुआ है और अगर आप quadrant 1 और quadrant 3 को मिला देते हो तो ये क्या होगा पूरा एक quadrant बच जाता है देख रहे हैं क्योंकि इ इतना सा portion है वो यहां पर खाली है और इसका यह जो portion है वो यहां पर खाली है अगर shaded का दोनों का मिला देते हैं तो क्या होता है एक पूरा quadrant आपका ऐसा आता है 90 का जो आपका shaded बन जाता है इसलिए यहां पर अगर possibility बात की जाए तो यहां पर already हमें पता है कितने quadrant है चार quadrant है और उसमें से हमारे shaded अगर total करके बनाएंगे तो कितना बनेगा 1 बनेगा तो यहां पर shaded probability आपकी क्या रहेगी 1 by 4 की रहेगी ठीक है होफ़ली आपको समझ में आया हुआगा और आप यह गलती बिलकुल नहीं करेंगे कि आप number of sectors नहीं आप number of cutting जो यह फार्ट्स बनेवए इसको टोटल करके और जितने shaded है वो लिखके आप answer निकाले ओके चले तो यह आपका है question number 13 इसके बाद हम लोग वापस अपने question number 11 से start करेंगे क्योंकि पैलता हम already complete कर चुके है बचो जिसने भी वीडियो नहीं देखी है प्लीज इसी की नीचे मैंने description box में link दिये हैं आप day 1, 2, 3 कर सकते हैं इससे आपको probability अच्छे से समझ में आएगी और प्लीज मुझे subscribe करना ना भूलिए क्योंकि जो बच्चे मेरे साथ नए जूड रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप अच्छे से chapter complete करें without doubts तो प्लीज सब probability of getting a number which is either a multiple of two or of three ठीक है पहले आप either और मैंने आपको पहले भी बताया था कि very important कि जो आपकी probability की जो words होते हैं आप उनको clearly समझने की कोशिश करिये ठीक है अगर आपको words समझ में आ जाते हैं तो समझ लीजे कि आपका answer भी आ गया तो बहुत की specific आपकी numbers है कि जो आपको थ प्रैक्टिस करते हैं बहुत जल्दी याद हो जाते हैं तो यहां पर उसने बोला है either a multiple of two or three सबसे पहले क्या गोला है तो हम क्या करेंगे total number of observations निकालेंगे कि total कितनी possibilities बनती है तो यहां पर total possibility क्या होगी a single dice है चीक है single dice में possibility क्या होगी वान होगी 2 आएगा 3 आएगा 4 या maximum six आ सकता है इससे जादा तो number होते ही है ओके तो one two three four five six आगा है अब यह तो हमारी हो गए total possibilities अब question में उसने क्या बोला है either a multiple of two or three तीक है या तो वो multiple होने चाहिए two के या three के मतलब दोनों को उसने include किया है तीक है either और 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 का मतलब यह और यह भी मतलब उसको दोनो चीज़ें common नहीं चाहिए उसको यह भी चाहिए और यह भी चाहिए चीक है तो यहाँ पर आप क्या बोलेंगे जो multiple of two है अगर multiple of two की बात करते है तो यहां पर आपके क्या मilटीपल of two के एक तो two को आ जाता है ठीक है तो उसने two को ले लिया एक आपका four आ जाता है तो four हो और एक आपका 6 भी आ जाता है तो 6 हो गया यह क्या हुए आपके multiple of 2 हो गया ठीक है उसके साथ उसने क्या पोला है multiple of 2 और 3 3 के में multiple होना चाहिए तो 3 का multiple एक तो 3 खुद है ठीक है और एक आपका 6 है लेकिन यहाँ 6 आप दुबारा नहीं लिखेंगे ठीक है क्योंकि 6 और एक 6 आएगा तो आप जीतोगे जीतोगे ना तो उसको डब्लिंग नहीं करना है कभी भी तो यहाँ पर आपका 2, 4, 6, and 3 जो आपकी है possibility होती है कि जो multiple है वो आपके 2 और 3 के कौन-कौन हो जाते है 2, 4, 6, and 3 हो जाते है ठीक है तो यहाँ पर आपकी possibilities आ गई बिट तो इसको possibility लिख लेते हैं हम लोग तो आपका 2 by 3 क्या हो आपका answer आजाता है clear है hopefully आपको clear हो गया होगा बहुत easy question है कि क्या है सिर्फ यहाँ रड़ना है कि either और और की बात की जाती है तो दोनों को लेना है common नहीं लेना है दोनों को लेना है दोनों को बुलाया जा रहा है ठीक है? ओके इसके बाद हम लोग चलते हैं अपनी question number 12 पे our die is thrown once find the probability of getting a number which is not a factor of 36 ठीक है? तो आपको बोलना है कि ऐसा number बताना है जो 36 का factor नहीं होगा ठीक है? क्या नहीं होगा? ओके यह मिटा देते हैं die की बाद ही कर रहा है तो dice के लिए हम लोग लिख सकते हैं वापस अपनी number of observation जो हम लोग हर बाद लिखते हैं कि total आपके observation जो है outcomes क्या है? 1 है, 2 है, 3, 4 and 5 and 6 है यहां पर बिटा को question पूछा गिया है वो पूछा जाता है कि जो आपको die पेकनी है उसका which is not a factor of 36 उसका factor 36 नहीं होना चाहिए, चीक है? यहां पर not a factor of 36, ओके? तो 36, factor का मतलब होता है बेटा, factor or multiple factor का मतलब होता है ऐसा number जिसमें 36 आता है जिसके table में 36 आता है यहां 36 किसका multiple है बोल सकते हैं आप यहां 36 का factor क्या है मतलब ऐसे कौन से number है जो 36 को completely divide कर देते हैं चीक है? तो वो सारे उसके factors कहलाते हैं यहां पर अगर बात की जाए तो 1 तो सभी का factor होता है आपको पता है 1 के table लेते हो तो आपके हर number 1 का factor होता है तो यह को हम यूज नहीं कर सते हैं क्योंकि हमें कौन से चाहिए जो 36 का factor नहीं हो यहां पर आप 2 देखते हैं बिड़ा तो 2 भी आपका नहीं होगा क्योंकि 36 क्या है आपका एक even number है और मैंने अपनी प्रिछली क्लास आपकी जो यूट्यूब पर आप मैंने अपना वीडियो दिया है उसमें मैंने आपको divisibility rule समझाया है जिसमें साफ बताता है कि अगर आपका last number last digit even है तो वो 2 से divisible है तो यह भी आपका factor हो गया तो बेटा 4 भी आपको क्या होता है 4 नाइजा तो सबको पता है कि 4 नाइजा 36 होता है यहां पर 5 की बात करते है तो 5 है कैसा number होता है जो हम जानते कि अगर 5 को कोई भी number है उसकी last digit 0 और 5 आती है तो वो उसका multiple कहराता है लेकिन यहां पर last digit आपकी 6 है तो इसका मतलब है जो 5 है वो आपका factor नहीं है 36 का clear है तो हमें अपना पहला answer में लिए कि पहली possibility क्या है कि अगर 5 आएगा तो हम लोग मतलब यह हमारे favor में होगा चीक है अगर 6 की बात करते है तो आपको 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 पता है 6 इसका 36 होता है यहां पर आपको 6 भी क्या हुआ useful में है तो अब आप देख सकते है बेटा कि अगर हमारे question की बात की जाए तो हमारी जो probability आती है possibility सिर्फ एक है कि अगर dice पेकेंगे और अगर हमारा 5 आता है तब ही हम जीतेंगे otherwise नहीं जीत पड़ गे तो यहां पर आपकी favorable possibility कितनी है 1 है और total possibilities कितनी है आपकी 6 है तो 1 by 6 आपका answer हो जाता है Hopefully आपको समझ में आया होगा यह question मैंने आपको कैसे समझाया है Clear है? Okay अब चलते हैं next question की तरह Next question है बिटा What is the probability of non occurrence of an event that is certain to happen? Okay यह fourth question में आपको थोड़ा सा घुमा की कई बार एक या दो question में पूछ लिया जाता है इसमें यह बोल रहा है कि unexpected अगर कोई चीज हो जाती है तो उसकी possibility क्या होगे? पिटा अगर कोई भी चीज unexpectedly हो जाती है तो हमें उसके नहीं favorable पता है तो in that condition जो आपका fourth answer रहेगा उसका answer zero रहेगा उसकी probability zero रहेगी तो चलिए हम लोगों ने आज four questions discuss करें मिलती हो जल्दी ही next video में और हम इसको continue गरेंगे Keep watching me, thank you, bye-bye